आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
So hello everyone, आज हम ये क्वेश्चन करेंगे। इस क्वेश्चन में बोला कि the resistance of a wire is 2 ohms, the wire stretch to its double of its length, now the resistance of the wire will become. ठीक है, तो हमें जो है नया रेजिस्टेंस बताना है of the wire. If the wire का इनिशियल रेजिस्टेंस था 2 ओम और उसको हमने स्ट्रेच किया to its double its length, तो उसका जो नया रेजिस्टेंस होगा वो कितना होगा। ठीक है, तो इनिशियल आर इनिशियल हमें गिवन है, यह है 2 ओम्स। ठीक है, और इसका एल इनिशियल हमें गिवन है, लेट सपोज एल, और एल फाइनल जो है हमने मान लिया वो है टू एल के बराबर। तो हमें बताना कि जो रेजिस्टेंस जो होगा एल आर फाइनल जो होगा वो कितना होगा। ठीक है, तो हमने मान लिया है कि ए इनिशियल जो था उसको मैं ले लेता हूँ ए, तो ए फाइनल जो होगा उसको मैं बोल देता हूँ ए डैश। ठीक है, तो हम जो है एक रिलेशन निकालेंगे। ठीक है, क्योंकि हमें बोला कि हमने स्ट्रेच किया है, यानी हमने चेंज ऑफ वॉल्यूम जो है नहीं किया है, मतलब वॉल्यूम इनिशियली जितना था उतना ही फाइनल ही होगा, तो V initial should be equal to V final. ठीक है, तो इनिशियल वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो वॉल्यूम इनिशियल अगर हम wire की बात करूँ तो हो जाएगा एल इंटू ए, मतलब L into area of cross section. ठीक है, तो ये हो जाएगा L I into A I should be equal to L final into A final. ठीक है, तो एल आई हमने एल माना है, ए आई हमने ए माना है, और एल फाइनल जो है हमने माना है वो है टू एल के बराबर। तो यहाँ से ए फाइनल यानी ए डैश हमारे पास आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एल से एल कट जाएगा, तो ए बाय ए डैश जो होगा आपका वो आएगा 2 के बराबर। ठीक है, हमारे पास यहाँ से एक रिलेशन आ चुका है। अब हमें बताना है कि रेजिस्टेंस फाइनल जो होगा वो कितना होगा। ठीक है, तो यहाँ से हम एक बार रेजिस्टेंस इनिशियल रेजिस्टेंस लिख लेते हैं। आर इनिशियल जो होगा वो होगा rho L initial upon A initial. ठीक है, तो ये हो जाएगा रो एल बाय ए। ठीक है, अब आर फाइनल की बात करूँ तो ये हो जाएगा rho into L final upon A final. आपका रो जो होगा वो सेम रहेगा क्योंकि यहाँ पे मटेरियल चेंज नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका रो अपॉन एल, आपका टू एल हो चुका है, तो यहाँ पे लिखेंगे टू एल अपॉन, इसको लिख देंगे हम ए डैश। ठीक है, तो यहाँ से रो एल की जो वैल्यू है यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देंगे हम। रो एल कितना हो जाएगा, यहाँ से रो एल हो जाएगा आपका ए इंटू आर इनिशियल के बराबर। ठीक है, तो रो एल का आप लिख सकते हो, आर फाइनल हो जाएगा आपका two into A into R initial upon A dash. ठीक है, ए बाय ए डैश को आप ये लिख सकते हो 2 के बराबर, क्योंकि इसका रेशो हमने यहाँ से निकाला था, तो ये हो जाएगा 2 into two into R initial कितना था आपका, अगर आप आर इनिशियल की बात करें तो इनिशियली आपका रेजिस्टेंस जो था वो 2 ओम्स के बराबर था, तो यहाँ पे आप 2 ओम्स रख दोगे तो ये हो जाएगा 8 ओम्स के बराबर, यानी आपका जो फाइनल रेजिस्टेंस होगा ऑफ the wire वो हो जाएगा 8 ओम्स के बराबर। या तो आप इसे ऐसा भी बोल सकते हो कि अगर आपने आ, इस, इसकी जगह आर लिख दिया, मतलब ये हो जाएगा 4 इंटू आर, ये इसको जो है मैंने आर लिख दिया, जिसमें आर जो है आपका वो इनिशियल रेजिस्टेंस ऑफ है, ऑफ the wire है। ठीक है, ये 2 ओम्स है, इसको मैंने are they दिया, तो यहाँ से आप बोल सकते हो कि आपका जो आर फाइनल होगा वो होगा फोर टाइम्स आर इनिशियल, यानी कि आर, ठीक है। तो अगर ऑप्शन चेक करें तो आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर फोर जो है ये भी कहता है कि फोर टाइम्स आर होना चाहिए, जिसमें आर आपका इनिशियल रेजिस्टेंस है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आई होप आप सबको वीडियो समझ आई होगी and thank you for choosing Doubtnut.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।